नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, gk by bs chandeliya YouTube channel पे आपका हार्दिक स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Rajasthan ke lok nartya, और लोक नृत्यों में भी हम पढ़ेंगे घूमर लोक नृत्य। आज का जो अपना टॉपिक रहेगा वो रहेगा Rajasthan ke lok nartya, और लोक नृत्यों में भी आज पढ़ने वाले सामाजिक एवं धार्मिक नृत्य। सामाजिक एवं धार्मिक नृत्य, और इनमें बात करने वाले घूमर नृत्य की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे? घूमर नृत्य। घूमर नृत्य। विद्यार्थियों, सबसे पहले हम बात करेंगे घूमर शब्द की जो उत्पत्ति है वो ये घूम शब्द से। किससे हुई है? घूम शब्द से। शब्द के उत्पत्ति घूम शब्द से हुई। और घूम शब्द का जो अर्थ होता है वो होता है घाघरे की किनारी। घूम का अर्थ क्या होता है? घाघरे के किनारी। यदि इस नृत्य के अपन उद्गम स्थल की बात करें तो इसका उद्गम माना जाता है मध्य एशिया से, और मध्य एशिया में एक नृत्य था भृंग नृत्य। तो इस नृत्य का उद्गम की बात करें तो है मध्य एशिया के भृंग नृत्य से इसकी उत्पत्ति मानी जाती है। और इसी घूमर नृत्य की बात करें कौन से क्षेत्र में इसका आयोजन किया जाता है, तो मारवाड़ और जयपुर क्षेत्र में इस नृत्य का आयोजन किया जाता है। घूमर नृत्य का क्षेत्र की बात करें तो एक तो है मारवाड़ और एक रहेगा जयपुर। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए घूमर कहाँ की प्रसिद्ध है, तो घूमर विद्यार्थियों कहाँ की है? जयपुर की प्रसिद्ध है।
घूमर जयपुर के प्रसिद्ध है। घूमर जयपुर की प्रसिद्ध है। जबकि घूमर नृत्य का Rajasthan में अगर बात करें विद्यार्थियों पुनः आरंभ की, तो घूमर नृत्य का आरंभ होता है मारवाड़ में। और मारवाड़ के शासक के नाम की बात करें तो उमेद सिंह के समय इस नृत्य का प्रारंभ माना जाता है। आरंभ मारवाड़ के शासक उमेद सिंह के शासनकाल में, उमेद सिंह के शासनकाल की बात हो रही है यहाँ, इस नृत्य का आरंभ माना जाता है। अब बात करते हैं विद्यार्थियों इस नृत्य के उपनाम, किसकी बात करेंगे? इस नृत्य के उपनाम, घूमर नृत्य के उपनाम की अगर अपन बात करना चाहे तो इसके उपनाम है, इसे कहते हैं नृत्यों का सिरमौर, नृत्यों की आत्मा, Rajasthan का राज्य नृत्य और Rajasthan का रजवाड़ी नृत्य। उपनाम की बात करें तो इसे कहते हैं नृत्यों का सिरमौर, नृत्यों के आत्मा, Rajasthan का राज्य लोक नृत्य और इसे Rajasthan का रजवाड़ी नृत्य के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से? Rajasthan का रजवाड़ी नृत्य के नाम से भी जाना जाता है। देखो रजवाड़ी नृत्य क्यों कहते हैं? क्योंकि इस नृत्य का जो आयोजन होता था वो राज परिवारों में किया जाता था, तो रजवाड़ी नृत्य के नाम से भी जाना जाता है। इससे आगे अगर अपन बात करना चाहिए इस नृत्य के जो घूमर नृत्य होता है, घूमर नृत्य के तीन प्रकार बताए गए। कितने प्रकार बताए? तीन प्रकार की बात हो रही है। एक होता है घूमर, एक होता है झुमरियो और एक होता है लोर। कितने प्रकार है? तीन। एक तो रहेगा विद्यार्थियों घूमर, झुमरियो और एक रहेगा लोर।
घूमर। सामान्य महिलाएँ जब ये नृत्य करती है तो घूमर कहलाता है। कौन है? सामान्य महिलाएँ, सामान्य महिलाएँ नृत्य करती है घूमर। बालिकाएँ करती है तो बालिकाएँ करती है तो उसे क्या कहते हैं? झुमरियों। और इसके अलावा गरासिया जनजाति में लूर गोत्र की स्त्रियाँ, गोत्र के यदि स्त्रियाँ ये नृत्य करे तो इसे कहा जाता है लूर नृत्य। क्या कहा जाता है? लूर। तो इसके तीन प्रकार माने गए हैं, घूमर है, झुमरियो है, वह लूर। कितने प्रकार माने गए? तीन। अब देखो विद्यार्थियों ध्यान देना, इस नृत्य का आयोजन किन अवसरों पर होता है। घूमर नृत्य की बात कर रहे हैं और घूमर नृत्य की अगर अपन बात करना चाहे आयोजन, इसका आयोजन की अगर अपन बात करें तो इस नृत्य का विद्यार्थियों आयोजन होता है गणगौर के अवसर पर, विवाह के अवसर पर एवं मांगलिक कार्यों के अवसर पर इसका आयोजन होता है। तो आयोजन की बात करें तो इसका आयोजन होता है एक तो गणगौर के अवसर पर, एक विवाह के अवसर पर और एक मांगलिक अवसरों पर इसका प्रयोग होता है, इस नृत्य का आयोजन होता है। और अगर अपन बात करें इस नृत्य के दौरान कौन से वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है, वाद्य यंत्र की बात करें तो विद्यार्थियों इसमें जो वाद्य यंत्र प्रयोग में लिया जाता है वो एक तो शहनाई लिया जाता है, थाली लिया जाता है, ढोल लिया जाता है और मांदल वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है। एक तो कौन सी आती है? शहनाई, थाली, ढोल, मांदल। इस प्रकार के वाद्य यंत्रों का प्रयोग किया जाता है। और घूमर नृत्य को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान दिलवाई थी केसी मालू ने। इस नृत्य को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान दिलवाई या ख्याति दिलवाई, तो उस व्यक्ति का नाम है विद्यार्थियों केसी मालू। केसी मालू ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इसे ख्याति प्रदान किया। केसी मालू ने विश्व में लगभग इस घूमर नृत्य के 500 अलग-अलग स्थानों पर शो का आयोजन करवाया और वीणा एल्बम के माध्यम से चार या पांच इसकी सीडी कैसेटें भी अच्छी ढंग से तैयार करवाई थी। तो लगभग अगर अपन बात करें तो 500 शो का आयोजित करवाया था अलग-अलग स्थानों पर। अगर बात करें सबसे बड़ी घूमर का आयोजन कहाँ हुआ, तो सबसे बड़ी घूमर का आयोजन कहाँ हुआ था? जयपुर में। सबसे बड़ी घूमर का आयोजन, सबसे बड़ी घूमर का आयोजन विद्यार्थियों होता है जयपुर में होता है। और जयपुर में भी चांद पोल से पोल से बड़ी चौपड़ तक, बड़ी चौपड़ तक घूमर नृत्य का आयोजन हुआ था। सबसे बड़ी घूमर का आयोजन जयपुर में हुआ था। इसके अलावा अगर अपन बात करें, ये अष्टताल पद्धति पर आधारित नृत्य है। अष्ट ताल पद्धति पर आधारित नृत्य है। अष्टताल से यहाँ है कि आठ या आठ अंक के समान इनमें क्या होती है? चाल। और ये जो नृत्य किया जाता है ये सवाई चाल में किया जाता है। इसमें किया जाता है सवाई चाल में किया जाता है, किया जाता है। कौन सी चाल में किया जाता है? सवाई चाल में ये नृत्य किया जाता है। महिलाएं हाथों को लहराते हुए नृत्य करती है, जिसे कहरावना कहते हैं। महिलाएं हाथों को लहराते हुए क्या करती है? नृत्य करती है। महिलाएं हाथों को लहराती हुई नृत्य करती है, जिसे कहरावना कहते हैं। कहरावना कहते हैं। तो कहरावना हाथों को लहरा कर जो नृत्य किया जाता है घूमर डांस से, उसे कहरावना कहते हैं। और ये अपना हो गया कौन सा? घूमर नृत्य। हम बात करने वाले हैं अगला व्यवसायिक नृत्य की। अगर अपन बात करें तो अगला व्यवसायिक नृत्य है अग्नि नृत्य। किसकी बात करेंगे विद्यार्थियों? अग्नि नृत्य। अगर अग्नि नृत्य की बात करें तो सबसे पहले तो इसका पूछा जाएगा क्षेत्र। क्षेत्र पूछे तो कतरिया सरे बीकानेर, कतरिया सरे बीकानेर में अग्नि नृत्य किया जाता है। कतरिया सरे बीकानेर में अग्नि नृत्य की बात करें तो अग्नि नृत्य से संबंधित ये नृत्य करता कौन है? जसनाती सिद्धू द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है? जस जसनाती सिद्धों द्वारा कतरिया सरे बीकानेर में पुरुष लोग ददकते अंगारों पर नंगे पैर करते हैं। ददकते अंगारों पर नंगे पैर यह अग्नि नृत्य किया जाता है। अगर अपन बात करें कि ये नृत्य जब किया जाता है तो ये नंगाड़े की धुन पर किया जाता है। ये नृत्य की वाद्य यंत्र आपसे पूछे कि भाई इसमें कौन सा वाद्य यंत्र प्रयोग में लिया जाता है, वाद्य यंत्र, तो वाद्य यंत्र आएगा विद्यार्थियों नंगाड़ा, नंगाड़े की धुन पर, नंगाड़े के धुन पर किया जाता है। नंगाड़ा बजाने की इजाजत सिकंदर लोदी ने प्रदान की थी। इस नृत्य में नंगाड़ा बजाने की इजाजत सिकंदर लोदी ने प्रदान की थी। सिकंदर लोदी जो भारत का बादशाह था, सिकंदर लोदी ने प्रदान की थी। और बीकानेर के अग्नि नृत्य से सिकंदर लोदी प्रभावित हुआ था। बीकानेर के अग्नि नृत्य से सिकंदर लोदी प्रभावित हुआ। सिकंदर लोदी भी इस नृत्य से प्रभावित हुआ था। विद्यार्थियों, जसनाती जो सिद्ध होते हैं वो अपने गले में काले ऊन की एक धागा बांधते हैं। जैसे नाती सिद्ध अपने गले में काली ऊन का धागा बांधते हैं। नृत्य करते समय सिद्ध रुस्तम जी का आह्वान करते हैं। नृत्य करते समय सिद्ध रुस्तम जी का आह्वान करते हैं। और इस नृत्य के दौरान इनका जो उद्घोष होता है वो होता है फतेह फतेह। देखो फायरे फायरे तो भीलों का रण घोष होता है, उद्घोष है, जब ये फतेह फतेह किनका होता है, जसनाती सिद्धों का होता है। तो इनका जो उदय घोष इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, उद्घोष है फतेह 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 इनका क्या है? उद्घोष माना जाता है। कौन सी जन, कौन से संप्रदाय का? जसनाथी संप्रदाय। और जसनाथी संप्रदाय के जो संस्थापक की बात करें तो जसनाथ जी, इनके संस्थापक थे जसनाथ जी। अगर अपन बात करें इसी संप्रदाय की, जसनाथी संप्रदाय की, तो इस संप्रदाय में अगर अग्नि नृत्य की बात करें तो इनके कौन कौन से कलाकार थे? एक का नाम था चोखानाथ, ईश्वरनाथ, इसके अलावा सवाईनाथ और एक का नाम था लालनाथ। इसके जो प्रमुख कलाकार है इस नृत्य के, कलाकारों कलाकारों के नाम की बात करें तो एक का नाम था चोखा नाथ, ईश्वर नाथ, सवाई नाथ, एक का नाम था लाल नाथ। ये इस नृत्य के क्या माने जाते हैं? कलाकार माने जाते हैं। तो विद्यार्थियों ये था अग्नि नृत्य। कौन सा नृत्य था? अग्नि नृत्य। और अग्नि नृत्य की अगर अपन बात करें, ध्यान देना एक बार इधर बात कर रहे हैं पुणे अग्नि नृत्य की। और अग्नि नृत्य का क्षेत्र है कतरियासर बीकानेर। और जसनाथी सिद्धू द्वारा कतरियासर बीकानेर में पुरुष लोग इस नृत्य को करते हैं, धधकते हुए अंगारों में नंगे पैर करते हैं, वाद्य यंत्र का प्रयोग करते हैं, नंगाड़े वाद्य यंत्र का प्रयोग। और नंगाड़ा बजाने की इजाजत सिकंदर लोदी ने प्रदान की। बीकानेर के अग्नि नृत्य से सिकंदर लोदी भी क्या हुआ था? प्रभावित था। ऐसा माना जाता है विद्यार्थियों, ये नंगारे की, नंगाड़े की धुन पे ये लोग क्या करते हैं, जलते हुए अंगारों को अपने दांतों के तले दबाते हैं और फिर क्या है, फूंक मारते हैं, तो उसके टुकड़े आग के जो अंगारे के टुकड़े हैं टूट टूट के मुंह से बाहर निकलते हैं। ऐसा माना जाता है यदि किसी ने नंगाड़े की धुन पे ऐसा नहीं किया तो उसका मुंह जल जाता है, ऐसा मान्यता है अग्नि नृत्य से संबंधित। मतीरा फोड़ना है, धधकते हुए अंगारे को मुंह में दांतों तले दबाना है, फिर फूंक मारना है, ऐसे कार्य इसी नृत्य में किया जाता है। ये लोग नंगे पैर करते हैं और इनका जो ये अंगारों का जो स्थान होता है उसे क्या कहते हैं? धूना कहते हैं। और अग्नि नृत्य को संरक्षण देने वाला शासक था बीकानेर का गंगा सिंह। गंगा सिंह ने क्या दिया था इस नृत्य को? अंगारों के स्थान को क्या कहते हैं?
अंगारों के जो स्थान है उसे कहा जाता था विद्यार्थियों धोना। और अग्नि नृत्य को, अग्नि नृत्य को संरक्षण बीकानेर के गंगा सिंह ने प्रदान किया, प्रदान किया। बीकानेर के गंगा सिंह ने अग्नि नृत्य को संरक्षण प्रदान किया था विद्यार्थियों। तो ये हो गया विद्यार्थियों अपना अग्नि नृत्य। इसके अलावा सामाजिक एवं धार्मिक नृत्यों में एक आता है घुड़ला नृत्य, और घुड़ला नृत्य एक सामाजिक नृत्य है और इसका आयोजन होता है मारवाड़ क्षेत्र। कौन सा नृत्य आता है विद्यार्थियों? घुड़ला नृत्य। नृत्य का नाम है घुड़ला नृत्य। और घुड़वल, घुड़ला जो नृत्य, इस नृत्य का अगर आपसे क्षेत्र ही पूछा जाता है ज्यादा, क्षेत्र रहेगा मारवाड़। गुड़लेखा की स्मृति में इसका आयोजन होता है। क्षेत्र रहेगा मारवाड़, ये एक सामाजिक नृत्य। इसके अलावा एक आता है तेजा नृत्य। तेजा नृत्य की अगर अपन बात करें तो तेजा नृत्य ये तेजा जी की आराधना में किया जाता है। तेजा नृत्य तेजा जी के आराधना में किया जाता है, किया जाता है, तेजा जी की आराधना में किया जाता है। इसके अलावा एक आता है सांकल नृत्य, और सांकल नृत्य गोगा जी की आराधना में किया जाता है। कौन सा आता है? सांकल, सांकल नृत्य। और सांकल नृत्य की अगर बात करें तो ये गोगा जी की आराधना में लोहे की सांकल होती है, उनसे एक दूसरे के आपस में मारते हुए ये नृत्य किया जाता है। सांकल नृत्य गोगा जी की आराधना में किया जाता है। एक होता है थाली नृत्य। कौन सा नृत्य होता है विद्यार्थियों? थाली नृत्य। और थाली नृत्य पाबू जी की आराधना में किया जाता है।
थाली नृत्य। और ये जो नृत्य किया जाता है ये बाबूजी के आराधना में किया जाता है, किया जाता है। कौन सा नृत्य? थाली नृत्य। इसके अलावा अगर अपन बात करें, एक आता है विद्यार्थियों लांगुरिया नृत्य। कौन सा नृत्य आता है? लांगुरिया नृत्य। लांगुरिया नृत्य। अगर अपन लांगुरिया नृत्य की बात करें, इनके क्षेत्र की बात करें, तो लांगुरिया जो नृत्य है ये करौली में किया जाता है। इनके क्षेत्र की बात करें तो इनका क्षेत्र रहेगा करौली। लांगुरिया नृत्य का क्षेत्र है करौली। और इसे ही गुटकन नृत्य भी के नाम से भी जाना जाता है। ये घुटनों के बल किया जाने वाला नृत्य। घुटकन क्यों कहते हैं? घुटनों के बल किया जाने वाला नृत्य, इसी कारण इसे क्या कहते हैं? घुटकन नृत्य किए जा कहते हैं। और ये केला देवी की आराधना में किया जाने वाला नृत्य। किसकी आराधना में? केला देवी की आराधना में किया जाता है। केला देवी की आराधना में, केला देवी की आराधना में लांगुरिया नृत्य किया जाता है। और ये लांगुरिया नृत्य विद्यार्थियों करता कौन है? ये नृत्य कौन करता है? मीणा जनजाति के पुरुष एवं स्त्रियां करते हैं। कौन करते हैं? मीणा जनजाति के पुरुष एवं स्त्रियां करते हैं। मीणा जनजाति के पुरुष एवं स्त्रियां, मीणा जनजाति के पुरुष एवं स्त्रियां कौन सा नृत्य करते हैं? लांगुरिया नृत्य करते हैं। और आज की क्लास में विद्यार्थियों हम इतना ही पढ़ेंगे।